नमस्कार दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप कोई भी container अगर एक्सपोर्ट करते हैं और आपने शिपिंग बिल सबमिट किया वो रिजेक्ट हो जाता है, मतलब मतलब container एक्सपोर्ट होने के बाद, ठीक है। जैसे आप यहाँ से किसी भी आईसीडी से container एक्सपोर्ट कर रहे हैं, यहाँ से रेल आउट हुआ container और पोर्ट से, जैसे आपने पोर्ट से पहले आपने शिपिंग बिल सबमिट किया है, उसकी टाइम जिस दिन उस, उसका जो शिपिंग बिल सबमिट करने का उसका, उसका टाइमिंग है, और उसके बाद अब जैसे सबमिट कर देते हैं, सबमिट करने के बाद आपका जो शिपिंग बिल है आपने तो सबमिट कर दिया, लेकिन container पहुँचने के बाद अगर आपका शिपिंग बिल जो है रिजेक्ट हो जाता है, आप चेक नहीं करते हैं, तो उस कंडीशन में आपको क्या चार्जेस लगेगा और चार्जेस लगेगा या नहीं लगेगा, वो सारी चीज आपको इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊँगा। क्योंकि कई लोग इस चीज से कंफ्यूज हैं कि अगर हम लोग शिपिंग बिल सबमिट कर देते हैं और क्या रीजन होता है, कई बार उनके पास जैसे शिपिंग बिल सबमिट किया और जैसे उनका फिर बाद में जैसे container पहुँचा पोर्ट पर और उनका जो शिपिंग बिल है वो कैंसिल हो गया, मतलब रिजेक्ट हो गया, और किस वजह से वो रिजेक्ट होता है सारा कुछ आपको इस डिटेल में बताऊं, क्योंकि उनके पास कई चार्जेस भी आ रखे हैं रोल ओवर के और container shutout चार्जेस, वो भी उनको invoice आई है। तो ये मैं आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे नई नई वीडियो के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल पाए। और अगर आपने अभी तक कोर्स को ज्वाइन नहीं किया, जो हम लोग एवरी मंथ हम लोग जो कोर्स करते हैं उसमें अगर आपने पार्टिसिपेट नहीं किया, ज्वाइन नहीं किया, तो उसको भी ज्वाइन करने के लिए आप डेस्कटॉप पे जो नंबर देख रहे हैं उस पर आप कॉल करके आप मेरे से सारी डिटेल ले सकते हैं। कोर्स के अंदर क्या क्या सिखाने वाले हैं सारा आपको मैं whatsapp पे बता दूंगा। तो चलिए मैं आपको बता दूं कि अगर जैसे मान लीजिए, पहले आपको डायग्राम के हिसाब से बताऊंगा तब आप समझ पाएंगे। मान लीजिए आप आईसीडी है ये, ठीक है, ये आईसीडी जहाँ से container आप इनलैंड container पोर्ट है आपका ये, ठीक है, जहाँ से container आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद बाय रेल मूवमेंट है हमारी, ठीक है। इसके बाद container हमारा जाएगा कहाँ, सी पोर्ट पे, ठीक है। यहाँ तक अब इतना ही समझना आपको, ठीक है। मान लीजिए आपका container यहाँ से एक्सपोर्ट हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ से एक्सपोर्ट होते होते मान लीजिए यहाँ पे आपका container जैसे रेल आउट हुआ, यहाँ तक आते आते इसका जो टाइमिंग है, मतलब इसका गेट खुल गया इसके लिए, मतलब शिपिंग बिल सबमिट करने के लिए, ठीक है। आपको वेसल शो हो रहा है ODeX पे, आपने यहाँ पे शिपिंग बिल सबमिट कर दिया, ठीक है, यहाँ पे आने तक, ठीक है, शिपिंग बिल सबमिट हो गया यहाँ। शिपिंग बिल सबमिट होने के बाद आपका container जैसे जैसे आपने यहाँ पे तो सबमिट किया और आपका container यहाँ पे गेट इन हो गया, ठीक है, पोर्ट के अंदर। अब यहाँ पहुँचने के बाद जो आपका शिपिंग बिल है वो हो गया रिजेक्ट। रिजेक्ट क्यों हुआ वो मैं आपको बता दूं, क्या क्या चीज आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि इसके अलावा शायद ही कोई ऐसा मतलब वो होता होगा कि आपको जो जो शिपिंग बिल है वो रिजेक्ट हो। तो मैं आपको कुछ रीजन बता देता हूं, आपको ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। तो सबसे पहले तो आपको जो ध्यान में रखना सबसे पहले होता है container नंबर, ठीक है। container नंबर में कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, कोई भी आपको एक भी डिजिट का मिस्टेक नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है आपका इसके अंदर वेट, ठीक है, वेट में भी आपको कोई डिफरेंस नहीं होना चाहिए। दूसरा है आपका पैकेजेस। वैसे तो इसमें कोई भी डिटेल इसके अंदर आपको गलत फिल नहीं करनी है। मैं एक जो जो मेन रीजन होते हैं इसके रिजेक्ट होने के, container नंबर, वेट, पैकेजेस, और इसके अलावा आपको जैसे मान लीजिए नेट वेट, ये तो आपका ग्रॉस वेट हो गया, ठीक है, नेट वेट आपका हो गया। दूसरा हो गया आपका एक्सपोर्टर का नाम, एक्सपोर्टर नेम, ठीक है। जो मेन जो रीजन होते हैं ये होते हैं, या फिर आप इसमें पोर्ट का नाम गलत डाल रहे हैं, जो डेस्टिनेशन का जो पोर्ट है उसका कोड गलत कोड गलत डाल रहे हैं। जैसे मान लीजिए आपका न इसका यूएसए का जो एक्चुअल कोड है जिस जो आपको बुकिंग में है, वो आपको कोड देख लेना है प्रॉपरली कि बुकिंग में क्या कोड है और आप जो सबमिट कर रहे हैं वो क्या कोड है, क्योंकि सबसे ज्यादा जो मिस्टेक्स होती है इस वाले में होती है, सबसे मेन रीजन होता है जो, क्योंकि आप तो सोचते हैं यहाँ सबमिट हो गया, लेकिन आपको जो यहाँ तक container पहुंचेगा ना, उसके बाद आपको ये भी चेक करना है कि आपका जो shipping bill है वो वेरीफाइड हुआ है या नहीं हुआ है। अगर वेरीफाइड हुआ है तब जाके आपको लग, आपको कंफर्म हो जाए कि आपका जो shipping bill है वो सबमिट हो चुका है, क्योंकि ज्यादातर जो रिजेक्शन होती है container यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में जो आपका सबसे ज्यादा जो container shutout होता है, तो आपको यहाँ पे आपको बहुत ध्यान में रखना है। जब आप यहाँ पे shipping bill सबमिट कर रहे हैं, जब भी इसका गेट ओपन हुआ है shipping bill सबमिट करने के लिए, shipping bill का जो टाइमिंग है वो ओपन हुआ है, तो आपको यहाँ इसी चीज का ध्यान रखना है जब भी, भी आप सबमिट कर रहे हैं, तो ये चीज तो आप बिल्कुल भी गलत ना करें, ठीक है। और उसके बाद जो सबसे ज्यादा मेन रीजन होता है गलत होने का, मतलब रिजेक्ट होने का, ये पोर्ट का, पोर्ट का जो आप कोड सेलेक्ट कर रहे हैं, जैसे यूएसए का है यूएनसीएसए ऐसे करके इसका जो भी कोड है वो आपको देख लेना कि एक्चुअल कोड जिस भी एक नाम से यूएसए के नाम से आपको कई सारे कोड मिल जाएंगे, तो आपको यहाँ पे जो आप कोड यूज करेंगे जो कि आपका shipping bill में आपका जो कोड है और बुकिंग में जो कोड है, अगर मान लीजिए थोड़ा बहुत डिफरेंस है तो आपको शिपिंग लाइन से कंफर्म कर लेना है। कई बार ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि आपने यूएसए के लिए आपने बुकिंग सबमिट की न्यूयॉर्क के लिए, ठीक है, अब न्यूयॉर्क न्यूयॉर्क का जो पोर्ट है वो आपका shipping bill में अलग है और बुकिंग में अलग है, ठीक है, कई बार ऐसी सिचुएशन आ जाती है, तो आपको शिपिंग लाइन से कंफर्म कर लेना है कि हमें जो shipping bill जो इसमें कोड हमें सेलेक्ट करना है वो कौन सा सेलेक्ट करना है। ज्यादातर मेरे हिसाब से जो उसको पोर्ट आपको सेलेक्ट करना है, आपको जो shipping bill में जो पोर्ट है वो सेलेक्ट करना होता है, ठीक है। अगर बाई चांस कुछ ऐसा रीजन है उसके बाद भी रिजेक्ट हो रहा है, अगर आप बुकिंग वाला भी डाल रहे हैं तब भी रिजेक्ट हो रहा है, तो आपको शिपिंग लाइन से मेल डाल के कंफर्मेशन ले लेना है कि हमें जो ये पोर्ट है फाइनल डेस्टिनेशन का, जिस दिन जो जहां पे भी हमारा container जा रहा है, ठीक है, तो वहां का जो आपका पोर्ट का जो कोड है वो आपको चेक कर लेना शिपिंग लाइन के से, उसके बाद आपको रिटर्न में ले लेना है और उसके बाद आपको shipping bill सबमिट करना है। क्योंकि यहाँ पे अगर container आपका मतलब जो shipping bill है सबमिट नहीं हुआ, रिजेक्ट हो जाता है, ठीक है, आपने तो सबमिट कर दिया लेकिन आपको वेरीफाइड भी चेक कर लेना है, ठीक है। और बाई चांस मान लीजिए वेरीफाइड नहीं हुआ, रिजेक्ट हुआ, आपने देखा नहीं, तो इसमें क्या है आपको सबसे ज्यादा लॉस होगा। पहले तो आपका container shutout होगा, ठीक है, और उसके बाद आपका container रोल ओवर होगा, ठीक है।
Container roll over roll over मतलब दूसरे वेसल पे जाएगा, ठीक है। तो इसके shutout चार्जेस, container चार्जेस और container रोल ओवर चार्जेस, और उसके बाद आपको यहाँ पे लग सकता है आपको पोर्ट स्टोरेज, ठीक है। तो आपको जब भी, भी shipping bill सबमिट करना है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। ये तो होगी आपकी आईसीडी से, ठीक है, आपको यहाँ ध्यान रखना है। और कई बार आप सी पोर्ट से भी कर रहे हैं तो भी आपको इस, आपका जो shipping bill सबमिट करने का जो टाइमिंग है, वेसल ओपन हुआ है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे भी यही चीज का ध्यान रखना है। जब भी, भी अगर आप shipping bill सबमिट कर रहे हैं तो आपको shipping bill ये जो डिटेल्स हैं, पहले तो आपको ये डिटेल्स प्रॉपरली आपको चेक कर लेनी है। वैसे अब तो इसका जो ODeX का जो, अगर ODeX में अगर आप सबमिट कर रहे हैं तो यहाँ पे तो अब बहुत अच्छा ऑप्शन आ गया है। अगर आप जैसे आप shipping bill जैसे अपलोड करेंगे, सबसे पहला ऑप्शन है shipping bill लियो कॉपी अपलोड करने का। तो जैसे आप लियो कॉपी, आप बारकोड वाली जो लियो कॉपी आ रही है वो आप इसमें जैसे अपलोड करेंगे तो आधी से ज्यादा डिटेल तो ऑलरेडी यहाँ पे फिल होके आ जाती है। तो आपके बहुत सारी डिटेल तो आप मतलब जो ये रिजेक्शन का है ये चीजें तो आपके लिए अब इग्नोर कर देना चाहिए, क्योंकि ये काफी चीजें आपको फिल होके आ जाती है। लेकिन उसके बाद भी आपको एक बार चेक कर लेना है, ठीक है, shipping bill से आपको मिला लेना है, उसके बाद आपको ये सबमिट करना है, ठीक है। और ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये चीज आप ध्यान रखना, क्योंकि आपको जितना प्रॉफिट नहीं किया ना आपने, जितना प्रॉफिट नहीं रखा है उससे ज्यादा आप यहाँ पे shutout चार्जेस और ये container पोर्ट चार्जेस ये आपको लग जाएंगे और आप बिल्कुल लॉस में चले जाएंगे, ठीक है। तो आपको ये चीज आपको ध्यान रखना, क्योंकि कई सारे कमेंट आ रहे थे तो ये मेरे को बताना जरूरी था कि एक ये shipping bill है अगर आपका रिजेक्ट हो जाता तो आपको कौन कौन से लॉसेस आ सकते हैं और आपको किस बात का ध्यान रखना है कि आपका जो ये shipping bill है वो रिजेक्ट ना हो, ठीक है। तो आपको पहले तो आपको जब सबमिट करें, सबमिट के बाद जब ये वेरीफाइड लिखा आ जाए तब आपको मतलब फ्री हो जाना है कि हाँ क्यों जो उसका shipping bill है वो सबमिट हो चुका है। तो इस चीज का आपको ज्यादातर ध्यान रखना है जब shipping bill आप सबमिट कर रहे हैं, चाहे कोई सी भी शिपिंग लाइन का हो। तो वीडियो पसंद आएगी, तो जानकारी अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे नई नई वीडियो के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल पाए। तो इस वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।